हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। तो बच्चों, आप जानेंगे हम अनुनासिक की ध्वनि। इससे पहले हमने पढ़ा अनुस्वार, अब आ गया अनुनासिक। अनुस्वार एक बिंदु के रूप में दर्शाया जाता है रेखा के ऊपर, और अनुनासिक चंद्र बिंदु के रूप में दर्शाया जाता है। इस तरह अनुनासिक चंद्र बिंदु की ध्वनि को शब्दों को पढ़ते हुए आपने ध्यान देना है। इसका उच्चारण नाक और कंठ दोनों से होता है। अनुस्वार का उच्चारण केवल नासिका से होता है, नाक से होता है, लेकिन अनुनासिक में आपने ध्यान देना है, उच्चारण नाक और गले दोनों से होगा। जैसे सामने चित्र है आंख, सांप, इसमें देख रहे हैं आप, आ और सा के ऊपर चंद्र बिंदु है, यानी अनुनासिक का प्रयोग किया गया है। आइए इसी तरह कई अनुनासिक शब्द हैं, उन्हें जान लें, जैसे सांच, आंच, कांच, दाव, पांव, गांव, यहाँ, वहां, कहाँ, घूंघट, लहंगा, हंसना, लड़कियां, पहेलियां, सहेलियां। चंद्रबिंदु जहां आया अनुनासिक आया। आइए अब वाक्य पढ़ें इसके। जैसे आंचल ने लहंगा पहना है, आ और ह के ऊपर चंद्रबिंदु अनुनासिक का प्रयोग हो गया। आंचल अपने आंगन में बैठी है। आंचल बहुत हंसमुख है। आंचल के मामा का गांव चांदपुर है। आंचल अंगूठी और कंगन पहने हैं। उसने पांव में चांदी की पायल भी पहनी है। आंचल ने घूंघट भी निकाला है। घूंघट में घ के ऊपर चंद्र बिंदु यानी अनुनासिक आ गया। आंचल ने कुएं में चांद देखा। वह कुएं के पास बैठकर मूंगफली खाएगी। तो देखा कितने मधुर शब्द हैं अनुनासिक के, उच्चारण करने में बेहद मजा आता है। आप भी कीजिएगा, अभ्यास कीजिएगा, आप इसमें ज़रूर एक्सपर्ट होंगे। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।